कि अंटी नार्कोटिक्स सेल की टीम ने माननीय पलिस अदिक्षियर मौधय के निर्देश नुसार कारवाई करते हुए इसमें जो मुख्या रोपी है अशीब खान ये सजापूर जले का रहने बाड़ा है और इसकी पोजेशन से साड़े तीन सो ग्राम जो हिरोईन है कमर्शल कॉंटिटी होती है मेन सप्लायर है ये इसका वो इसकी पोजेशन से रिकवर करी है और इस रेफरेंस में एक फाइया रिजिस्टर्ट करी है जिसका इन्वेस्टिकिशन है एटिन आपको टेक्स अलिया ना नगर द्वारा आमल में लाया जा रहा है ये इसकी अगर मार्केट वैल्यू देखे तो इनिशियल इंफ्रमिशन के असाब से मारे 15-20 लाग की इसकी वैल्यू है जो ये हिरोईन है बाकि वो मार्केट वैरिशन के साब से गटती बढ़ती रहती है और अभी इसको कल अरेस्ट के लिया था आज इसको अन्रबल रिक्वेस्ट करेंगे पांस दिन का रिमांड हमें दिया जाए ताकि हम इसके मुख्या सोर्स तक पहुंच सकें रिकोर्ड की बात है जैसे ये पुस्तैनी तोर पे यूपी सद्र साजापूर थाना के अरिया कराने बाला है वहां के परमंदर थाना उसके पत्राचार किया ह इसके बारे में और भी कर्मिनली हिस्ट्री है उसका रिकोर्ड लिया जा सकें और यही एक सूचना है जो एक कमेर्शिल कॉंटर्टी एटे नार्कोटिक सल ने करवाई करते हुए इसको पंजाम दिया है और इसके जो मुख्या सप्लायर है उसको पक्टा है अभी यह कल ही ह जाते हैं उसी के लिए पांस दिन का रिमांट लिया जा रहा है वो लोग हमारे पास यूपी का जो कनेक्शन है इसका वो भी हम अनर्थ करेंगा और जो बाकी लोग है उनको भी जल से जल्दी रेस्ट किया जाएगा जो इसके साथ और लोग इसी इसमें संलिपता है और को एंटी नार्कोटेक्स सेल की टीम ने माननिया पलिस अदिक्षिर माधय के निर्देशान उसार कारवाई करते हुए साधे तीन सो ग्राम स्मैक जिसको हिरोईन जो बोलते हैं वो हिरोईन कल पकड़ी है इसमें जो मुख्या रूपी है हाशीब खान सानो फैबत खान ये सज इसका इन्वेस्टिकिशन है एंटी नार्कोटेक्स अलिया नगर द्वारा अमल में लाया जा रहा है ये इसकी अगर मार्केट वैल्यू देखे तो इनिशियल इन्प्रमेशन के आसाब से मारे 15-20 लाग की इसकी वैल्यू है जो ये हिरोईन है बाकि वो मार्केट वैरिशन पहुंच सकें जैसे ये पुस्तैनी तोर पे यूपी सद्रसाजापूर थाना के एरिया करने बाला है वहां के परमंदर थाना उसका पत्राचार किया ताकि इसके बारे में और भी कर्मिनली हिस्ट्री है उसका रिकॉर्ड लिया जा सके और ये ही एक सूचना है जो एक कमेर पांस दिन का रिमांट लिया जा रहा है वो लोग आमारे पास यूपी का जो कनेक्शन है इसका वो भी हम एनर्थ करेंगा और जो बाकी लोग है उनको भी जल से जल्दे रेस्ट किया जाएगा जो इसके साफ़ और लोग इसी इसमें सनलिपता है और को